तहे दिल से आपका फिर से welcome करता हूं AyurvedTV के इस नए वीडियो में। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने चेहरे को काफ़ी तेज़ी से और काफ़ी आसान तरीके से गोरा कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी स्किन का जो कलर है वो फेयर हो, आपकी स्किन लोगों से ज़्यादा फेयर दिखे, glowing दिखे, तो आज के इस वीडियो में जो आपको नुस्खा बताता हूं उसका यूज़ कीजिए, आपको रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छे दिखने वाले हैं। साथ ही साथ कुछ टिप्स भी दूंगा जो कि आपकी मदद करेंगी, जिनकी मदद से आप जो है जल्दी रिजल्ट पा पाएंगे। तो आइए चलिए समय ज़ाया नहीं करते, डायरेक्टली जंप इन करते, जानते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हैं जो कि आपको प्रयोग में लानी है और क्या वो टिप्स हैं जिन्हें आपको जानना ज़रूरी है, जिससे आप जो है अपने चेहरे को तेज़ी से गोरा कर पाए। तो देखिए, नुस्खा तैयार करने के लिए यहाँ पर मैंने तीन चीज़ें ली हैं। ये दो ऐसी चीज़ें हैं जो कि मैं मानता हूं कि आपको पता होंगी, तो इन्हें अभी साइड में रखते हैं। आपको यहाँ पर जिस चीज़ का स्पेशली यूज़ करना है अपने चेहरे को गोरा करने के लिए, वो है जायफल। हम सभी जानते हैं कि जायफल एक ऐसी चीज़ है जो कि आसानी से किसी भी किराने की दुकान पर आपको मिल जाएगी। तो इसके लिए आपको करना यह है कि सबसे पहले आप एक जो है जायफल ले लें। एक जायफल एक बार के इस्तेमाल के लिए आप, आपके काफ़ी होगा। तो आपको एक जायफल लेना है और उसको आपको कद्दूकस करना है। हम कद्दूकस क्यों कर रहे हैं? ताकि हम इसका पाउडर बना सकें। फिलहाल अभी मेरे पास इसका पाउडर है नहीं, इसके चलते मैं इस तरीके से कर रहा हूँ। अगर आपके पास, अगर आप इसका पाउडर ले सकें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। पाउडर फॉर्म में आप जो है जायफल को ले सकते हैं और उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो पाउडर तैयार करने के लिए इस तरीके से हम किसनी ले लिए हैं और यहाँ पर इस जायफल को हम अच्छी तरीके से खिसेंगे जिससे इसका जो है पाउडर बन करके तैयार हो जाए। तो चलिए ये चीज़ हम पहले कर लेते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने जो है जायफल को कुछ इस तरीके से जो है कद्दूकस कर लिया, जिसके बाद इसका कुछ इस तरीके का पाउडर बनके तैयार हो चुका है। ये जो पाउडर है, ये पाउडर हमारी मदद करेगा हमारी स्किन को गोरा करने के लिए। तो अब मैं करने क्या वाला हूँ कि यहाँ पर एक सिंपल सी एक कटोरी ले लेता हूँ और इसमें इस जायफल के पाउडर को मैं डाल दूंगा। आप देख सकते हैं कि लगभग ये एक चम्मच के आसपास ये जो है पाउडर निकल कर के आया है। अब यहाँ पर हम लेने वाले हैं दूसरी चीज़ जो कि है एलोवेरा जेल। और एलोवेरा जेल की जो मात्रा रहेगी वो यहाँ पर हम एक चम्मच के करीब लेने वाले हैं। तो मैं इसे अंदाजे से डाल दे रहा हूँ इस तरीके से, लगभग एक चम्मच के करीब यहाँ पर हमको एलोवेरा जेल इस तरीके से ले लेना है। अब इसके बाद यहाँ पर तीसरी चीज़ जो हम यूज़ कर रहे हैं वो है शहद। और हम सभी जानते हैं कि चेहरे की जब बारी आती है, बात आती है, तो शहद उसमें कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होता है। अगर आप इसको अपने चेहरे पर इस्तेमाल करते हैं तो ना सिर्फ ये आपके चेहरे को गोरा करने में मदद करता है, साथ ही साथ ये आपकी स्किन को प्रॉपरली मॉइस्चराइज करता है, सॉफ्ट बनाता है। तो इसलिए हम यहाँ पर हनी का यूज़ कर रहे हैं। तो इसकी जो मात्रा रहेगी वो आपको ज़्यादा नहीं लेनी, इसकी मात्रा आपको थोड़ी सी लेनी है।
लगभग आधा चम्मच के करीब इस तरीके से, और इस तरीके शहद को लेकर के भी आपको इस पर ऐड कर देना है। अब जब आपने इन तीनों चीज़ों को आपस में ले लिया हो तो बारी है कि आप इन तीनों चीज़ों को आपस में अच्छी तरीके से मिलाइए। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि सारी चीज़ें दिख रही हैं, इन्हें आपस में मिला लेते हैं। कितना अच्छा हमारा जो पेस्ट है वो बन के तैयार हो चुका है, जो कि हम अपने चेहरे पर यूज़ कर सकते हैं। देखिए, इससे ज़्यादा आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप अपने चेहरे को गोरा बनाना चाहते हैं तो बस इतना सा प्रोसेस अगर आप फॉलो करेंगे तो आप अपने चेहरे को गोरा बना सकते हैं। तो आइए बात कर लेते हैं कैसे इस नुस्खे का आप एक्चुअल में यूज़ करेंगे। उसके बाद मैं आपको कुछ बेसिक टिप्स दूंगा जो कि आपकी मदद करेंगे और भी ज़्यादा जो है इस रेमेडी से रिजल्ट पाने में। तो देखिए, अगर आप इसका यूज़ करना चाहते हैं तो उससे पहले ज़रूरी है कि आपका चेहरा साफ हो, चेहरे के जो पोर्स हैं वो ओपन हो। अब पोर्स को ओपन करने का सबसे सिंपल तरीका है कि आप जो है गुनगुने पानी से अपने चेहरे को साफ कीजिए। अगर आप ये चीज़ करते हैं तो आपके चेहरे के पोर्स ओपन हो जाएंगे, जिसके बाद आप इस रेमेडी को अपने चेहरे पर लगा सकते हैं। लगाना किस तरीके से है, तो इस तरीके से आप बना लें। उसके बाद सीधा इसे अपनी उंगलियों पर लेकर के अपने चेहरे पर आपको इस तरीके से रख करके इसे सर्कुलर मोशन में आपको घुमाना है। इस तरीके से घुमा घुमा कर आपको इसे अपने पूरे फेस पर अप्लाई कर लेना है। इस तरीके से आपने लगाया और लगा करके आपको इसे आधे घंटे मतलब कि 30 मिनट के लिए छोड़ देना है। और ध्यान रखिए, इसे साफ करने के लिए जो पानी आप इस्तेमाल करेंगे वो ठंडा पानी होना चाहिए। तो ये मैंने आपको नुस्खा बता दिया जिसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने चेहरे को गोरा बना सकते हैं। आइए चलिए मैं आपको कुछ टिप्स बता देता हूं जो कि आपकी मदद करेंगे चेहरे को और भी ज़्यादा गोरा करने और इस रेमेडी से रिजल्ट पाने में। सबसे बेसिक और पहली टिप ये है कि आप पानी सही मात्रा में पीजिए, because ये चीज़ आपकी मदद करने वाली है आपकी स्किन को और भी ज़्यादा गोरा, फेयर और स्किन की क्वालिटी को इंप्रूव करने के लिए। दूसरी चीज़ ये है कि वेजिटेबल्स और सलाद के यूज़ कीजिए अगर आप अपनी स्किन को ग्लो कराना चाहते हैं, फेयर बनाना चाहते हैं। अगर आपके चेहरे में काफ़ी ज़्यादा पिंपल्स हैं, दाग धब्बों की प्रॉब्लम है, तो ऐसे में आप साफी करके एक प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं जिसकी मदद से आप जो अपने चेहरे के पिंपल्स, दाग धब्बों से छुटकारा पा सकते हैं, आपका ब्लड प्योरीफाई होगा। तो ये कुछ टिप्स थी जो कि आपको फॉलो करनी है और आप जो है इस रेमेडी से और भी अच्छे रिजल्ट पा पाएंगे। अगर आपको AyurvedTV का आज का वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए मिलता हूं दूसरे वीडियो में। नमस्कार।